हेलो गाइस वल्कम बैक तो मैं चैनल और वाजिंग जोहार सार तो चले बनादे ब्यूटिफूल तफ वॉल्ल डेकॉर तो मैं लिए ये काटबॉड का स्ट्रेप इस पर मैंने पेपर से कवर कर दिया इसको मैंने इसको कुछ इसतर से फोटो फ्रेम के तरह स्टिक कर दिया बनाकर और मेरे पास से ब्लैक पेपर इसको पेपर स्टिक कर दूँगी मैंने इसको स्टिक कर दिया है और मैं यह काईट पेपर उसको मैंने दो स्टिप्स ली है इसको हम एक क्यों पर एक रखकर फोल्ड कर देंगे कुछ इस तरह से सेंटर से इसके फोल्ड करना है और इसको जहाँ आपने फोल्ड कर लेना है और अब हम इसको कुछ इसा से जिग्जाग करकर फोल्ड कर देंगे अब मैं इसके सेंटर से इसको फोल्ड करकर इसे त्रेट से टाय कर दूंगे और अब हम इसे कुछ इसा से खोलना है अब हमने जो इसके लिए उसको हम खोल कर उपर के तरफ कर जाएंगे कुछ इस तरह से तो अब मैंने इसको कर दिया है अब ये शायद मेरी लास्ट लियर चाल हूँ है और ये हो गया हमारा प्लावर बनकर रदी है अब हमें कुछ इस तरह से इसको शेप देना है और अब हम इसे सीजर के हट से कट करेंगे कुछ इस तरह से इसके पूर जो एक्सा पार्ट से उसको इसको इसको करना है करनल के एक्सा पार्ट जो है इसके और मैं इससे तरह और में बना है जो कि अलग अलग साइजेस में है अमें लेड़ी इसको मुछ इसको कुछ इससे फूल करें ने पूल करते चाना है और मैं इसको वपन कर दूँगी मैं इसको वपन कर दिया अब मैं अपने फ्लावर के पीछे गम लगा कर स्टिक कर देंगे हम कुछ इस तरह से मैं सारे फ्लावर स्टिक कर दूँगी अब मैं इसको अपने फ्लावर स्टिक कर दिया मैंने अब मैंने कितना प्यारा दिख्राएं ना अब मैंने एक द्राद लिया इसको वपन कुछ इस तरह से स्टिक कर देंगे अब मेरे एक्जाम्स चल रहते हैं अब मेरे एक्जाम्स खतम हो गए हैं तो मैं रोज वीडियो डालूँगी जब एक्जाम्स प्याँगी झालूँगी झालूँगी झाल